नमस्कार दोस्तों लोड लेकसी में मैं शोवन लोड आप सबका स्वागत करना चाहता हूँ आज का वीडियो है मेरे ओडियो सिस्टेम के बारे में मेरे वीडियो में पहले ओडियो इतनी अच्छी नहीं थी जिसके कारण बहुत लोगों ने मुझे बताया कि मुझे अपने audio system को upgrade करना चाहिए और इसी वज़े से मैंने बोया की तरफ से आने वाला ये माइक खड़ीदा है ये lavalier माइक Amazon में आप लोगों को मिल जाएगी आज बहुत जादा windy weather है तो आपको थोड़ा सा wind noise मिल सकता है लेकिन आशा करता हूँ कि आप ये समझ पाएंगे तो ये काम करते हैं दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं इसी माइक की unboxing दोस्तों मैंने ये माइक clip card से order किया था और ये कुछ इस तरह से इसका box आता है एक bubble wrap से wrap किया हुआ है bubble wrap को जल्दी से निकाल देते हैं तो box में हमको दिखता है कुछ important information लिखी हुई है जल्दी से इसको खूल देते हैं पीजे की दरफ से इसको इस तरह से खूलना होता है और इसको खूलने के बाद हमें अंदर मिलता है एक बहुत ही प्यारा सा एक pouch हाँ जी हाँ दोस्तों ये एक pouch है और ये बहुत ही अच्छी quality का है पाउच यहां पर हमको दिख रहा है taxi का सकते हैं इस तरह से हमए इसको लॉक करकर कर सकते हैं इसके अंदर क्या है दोस्तों और सबसे पेहले तो हमको यहां पर एक games मिलता है यह आप देख पा रहे हैं बहुत लंबा है इसका बहुत जैसंकुसां और है यह पांश मीटर तक लंबा है और यह रबर से बना हुई के स्का ninety क्यूंतर से के कैमिरा पर पांगे इसके कैमरा आप आप देख सकते हैं पीछी की तरफ हें कर सकते हैं अब माइक्रोफन के तरफ एक बार कर लिते हैं दोस्तो यह है मैक्रफोन के तरफ से लिया गया हैं और और इसओ इस मैक्रोफून दोस्तों कि अज outreach और यह है इसका audio jack, इसको हमको किसी cell phone में या फिर camera में डालना है और फिर हमारा audio record होता रहेगा, यह wire को खोल के दिखते हैं दोस्तों, यह काफी लंबा wire है, मैं इसको खोलने की सहस्त नहीं करूँगा, क्योंकि यह फिर tangle हो जाएगा, फिर इसको समाला मुश्किल हो जाएग और यहाँ पे इस पाउच के अंदर दोस्तों, एक silica जल का पैकेट है, छोटा सा, इसको हम फिक देते हैं, यह किसी की जरूरत नहीं है, फिर एक battery है दोस्तों, जो कि यहाँ पे लगाना पड़ता है, मैं दिखाऊंगा आपको बाद में, एक pouch है, पाउच के अंदर हमको क् clip on मिल दाया है दोस्तों, यह microphone में clip करके हम लोग collar पे लगा सकते हैं, यह collar पे लगाने के लिए collar mic है, और दोस्तों इसके साथ ही हम लोग को मिलता है यह एक jack, यह एक बड़ा audio jack है, और इसके अंदर मिलता है यह एक wind noise reduction के लिए एक padding मिलती है, तो इसको हम microphone में ऐसे लगा द देते हैं, तो यह फिर clip on करने के बाद थोड़ा सा wind noise यह reduce कर देगा, बाकि हम लोग को तो editing में थोड़ा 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 वो changes करना ही पड़ता है, थोड़ा थोड़ा external noise को delete करना ही पड़ता है, लेकिन यह battery को हम एक बार जल्दी से लगा के दिखते हैं, इसको ऐसे खो automatic mic है, यहाँ पर हम लोगों को सिर्फ एक switch को change करना होता है, और यह दूसरी mic के तरह नहीं है, इसको सिर्फ switch चेंज करो और यह काम कर सकते हैं तो दोस्तों अभी आपने देखा बोया के इस microphone के unboxing, अब एक काम करता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ कि इस microphone के सबसे अच्छे features क्या है आप देख सकते हैं, मेरे हाथ पर यह है मेरे mic, और यह बोया के तरह से आने वाला एक बहुत ही premium microphone है, Amazon पर यह आपको सारे 800-900 तकरीबन 1000 रुपे के अंदर आपको मिली जाएगा, आप इसे आराम से खड़ी सकते हैं, यह microphone actually हर किसी के लिए तो नहीं है, यह उन लोगों के लिए है, मेरे उन दोस्तों के लिए है, जो Instagram, Facebook या फिर YouTube पे अपने वीडियोज बनाके, या फिर गाना गाके, या फि प्रिविएस वीडियो से मुझे अभी जो audio output मिलता है, वो काफी अच्छा मिलता है, आप जरूर comment section में, बताएं कि आपको कैसा लगता है, प्रिविएस audio कैसा था और अब जो यह audio सुन पा रहे हैं, यह कैसा है, जोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसके features बता देता हूँ, य जादा तर Amazon या Flipkart पे मिलने वाले microphone, mono microphone होते हैं, जो 200-300 रुपए में मिलते हैं, यह तकरीबन 1000 रुपए के करीबी है, तो यह आपको stereo microphone मिलता है, उसके इलावा, एक और feature की बात करो, तो यह microphone में हमको कोई all अलग से connector की जरूरत नहीं परती है, जादा तर जो 100-200 अलग double-sided dongle होता है, वो खरीदना पड़ता है, लेकिन इसमें इसकी जरूरत नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यह एक controller है, और जहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे camera और smartphone लिखा हुआ है, यहाँ पे जो switch है, इससे हम camera या फिर smartphone mode में यही से ही toggle कर सकते हैं, तो इससे आसानी क्या होती है, कि हमको यह mic सिर्फ खरीदना है, plugin करना है, smartphone mode में लगाना है, और हम smartphone से record कर रहे हैं, या फिर हमें इसको camera mode में लगाना है, और camera से record करना है, यह video के साथ ही साथ, audio को भी synchronize करता रहेगा, और एक अच्छी audio quality भी हम को देता रहेगा, इसके साथ यह जो microphone आता है, बोया की तरफ से, यह बहुत ही लंबा cord के साथ आता है, आप देख पा रहा है, मैंने इसको, यह समालना बहुत ही मुश्किल है, इसलिए मैंने इसको ऐसे tie करके रखा हुआ है, यह बहुत लंबा wire है, तकरीबन 5 मीटर लंबा सकता हूँ, और वहाँ से audio यह capture कर लेगा, क्योंकि यह बहुत ही बहुत जादा लंबा wire है, और जिसके वज़े से यह मुझे आसानी भी मिलती है, मैंने अभी तो use नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ बैट के record कर रहा हूँ, लेकिन यह हाला कि बाद में मुझे जब मैं मैं कुशिश करूँगा कि आपके सारे सवालों के जवाब भी दे पाऊं, और दोस्तों मैं अभी से plan कर रहा हूँ कि मैं अलग से चीज़ शुरू करूँ, आज से और अभी से ही in fact आप मेरे comment section में कुछ भी जो आपको पसंद आए, आपका अपना सुझाओ या फिर कुछ आप लिख सकते हैं, मैं कुशिश करूँगा कि अगले वीडियो में आप सभी लोगों के सवाल के जवाब भी में देपाऊं, पहले दोस्तों एक वीडियो में एक comment आया था जहां पर मैंने देखा था कि किसी ने मुझे request किया था कि मैं एक वीडियो बनाओ best laptops के बारे में, तो इसके वज़े से दोस्तों मुझे बहुत जादा study करनी परी क्योंकि laptops में बहुत सारा hardware होता है और उन सब का ऐसे ही मैं वीडियो नहीं बनाना चाहता हूं कि कोई authentic content अब तक पहुचे, साथी साथ दोस्तों services जगा के हिसाब से depend भी करता है, जैसे कि मैं यहां का रेने व to place, इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि मेरे region में जो भी लोग रहते हैं, उनके लिए मैं इक अच्छा content बना पाऊ और एक अच्छा laptop आप सब लोगों के लिए ला पाऊं, जो कि आपको बहुत ज़्यादा efficient भी होगा, price efficient भी होगा और बहुत ज़्यादा powerful भी होगा, मैं को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस केजिए ताकि आगे आने वाली सारे वीडियोज अब तक पहुंचती रहे, मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरे वीडियोज पसंद आएंगे, आज के लिए इतना ही धन्यवाद